चंद्रमा उसी जल में प्रति विम्मित होता है जो जल शान्त हो फिरो यह तो समस्या होती है मन के मन कभी भी शान्त नहीं हो पाता जहां शान्ती नहीं वहां कुछ भी नहीं रुखता समुद्र की लेरों की बाते पिचारों का उपद्र मन को निरंतर स्थिर रखता कुछ भी सुनने और समझने के लिए मन का मौन रहना आवश्यक है किन्तु मन मौन रहना नहीं जाता वो तो निरंतर कुछ ना कुछ कहता रहता प्रतिपत शब्दों का आक्रवन चलता रहता है मन पर और यही आक्रवन है जिसके कारण व्यक्ति कभी भी शब्दों के परे नहीं जाता जहां जीवन की सत्यता का वोट उसकी प्रतिप्शा कर रहा होता मैं वो हूँ जो नहीं है जो नहीं है वो मैं हूँ जिरकाल तक सभी को यह स्मरन रहे जब आप में श्वास है तो मैं आप में हूँ और जिस शन आप में श्वास नहीं तब आप मुझ पे सत्य को जानने के लिए वन में जाना अनिवार नहीं है अपने नीजी वारिवारिक और सामाजित दायत्वों का परित्याग भी आवश्चत नहीं सत्य तो सदैग हमारे साथ है हमारे सामने है तिन तो हम स्वयम धीरे धीरे उस पे अपने क्रोथ अपने एहन बाए विचार और मैं तुकांशाओं जैसे कई आवन जगा देते सत्य उमसे नहीं हम स्वयम सत्य से दूर हो जाते जाना अम्रिद न विश्च ना सुक ना दुख ना स्वर्ग ना नर्ख वही परमानंद है उसी परमानंद तक की यात्रा है तुम्हारी यात्रा अनंद के सानिध्य की है और इस यात्रा में मैं प्रतिपल तुम्हारे साथ हूं मुझे डूंडो मत केवल पहचाना तुम ही मैं हूं मैं ही तुम हर आरंब का मैं ही अंद हूं और हर अंद सदैब मेरा ही आरंब होगा देव देव महदेव शिवा देव देव महदेव शिवा तुम्हारे साहथ चल तुम्हारी अपनी चाउने किया है तुम्हारे हट ने किया है। तुम्हारी अपनी सोच ने किया। यह रहस्य नहीं, कि वर एक आत्मा मुक्ति की चुक होती है। जो मरता है, वो है पंच भूतों से निर्मत शरीर। किन्तों आत्मा, आत्मा तो अजर है। अमर है। जिसकी यात्रा मुक्ष पर संपूर्ण होती। जहां असान सारे बंदनों से रखती मुक्त हो जाता है। किन्तों तुमने तो कभी सत्य की खोज ही नहीं की। तुम तो सदय उन तत्मों को ठूंडते रहे। जो तुम्हारे अंकार के पोशन हे तो आवश्यक्ते। किन्तों सत्य तो यह ही है। कि ना कोई तुम्हारा है और ना तुम केसी के। जो है वो परमात्मा का है। और जो नहीं वो की परमात्मा का ही है। इस शरीर में तुम्हे सत्य से अनभेक्य हो। किन्तों इस शरीर के पूर्व तुम्हे इस सत्य का बोद था। और इस शरीर के पस्चा तुम्ही रहेगा। रश्न ये है अर्व। कि क्या तुम्हे सत्य को अभी स्विकार करना चाहते हो। कि दिख करते हो। तो परिवर्तन का मार्ग स्वता प्रदर्शित हो जाएगा। आजीवन तुम्हे तक्ष को हिससत्य मानते रहे। तुम्हारे पास यही अवसर है उस भूल को सुधार रहे। कि इन्टो प्रश्न यह है कि क्या आपकी वक्ति संपोर्ण नहें विश्वास औ भ्रम के बीच की रेखा त्यंत महीन होती है। असंग की विक्ति यह नहीं समझ पाला। कि उनका विश्वास विश्वास है। यह भ्रम। मुझ तक पहुँचने के लिए किसी और की अराधन आनिवार नहीं। मेरे सच्चे बक्तु मुझे किसी भी रूप में पूज सकते। किसी भी रूप में प्राप्त कर सकते। ओ, नमाश्युवावे। बुरुश व प्रकृति एक है। वो कभी प्रिधक नहीं हो सकती। शक्ति शिव के बिना अधूरी है। और शिव तक शक्ति के बिना शव के समाना है। शिव शक्ति पुरुश पक्रति का संतुल तनेव अनर्थकारी सिर्थ हुगा। शरीर में यदि इस्त्रीत अत्मों की ओर जाने तो शरीर में जीव लाए शक्ति और शिव के संपून और रहस्यों को समझ लेए बक्ति क्यान और तपस्या की पलाकाश्टा जब क्यान के लिए शब्द पर्यात्मा उधारन प्रस्तुत करना अनिवारे हो जाता है केवल आपके लिए ही नहीं अपे तो आपके मात्यम से समझ संसार को शिव और शक्ति की संयुक्ता से उन्हा अवगत कराना इस बसंद का उदेश्य था महादेव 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 तक की यात्रा है तुम्हारी यात्रा आनंद के सानिध्य की है ये यात्रा सानिध्य के आनंद की है और इस यात्रा में मैं प्रतिपल तुम्हारे साथ हूं मुझे डूंडो मत केवल पहचानो तुम ही मैं हूँ मैं ही तुम हर आरंब का मैं ही अन्थ हूँ और हर अन्थ सदैब मेरा ही आरंब होगा देव देव महादेव शेवाद पंडित महोद एको अपने अंति मुद्द का तात्परे बता तात्परिय यह है पंडिची इस जगत में एट गुण, दो गुण, तीन गुण, पांच गुण यह सारे अरोपन मानों का मस्तिश करता है अन्यथा जगत तो ब्रह्म माया है और यह सारे गुण में माया मात्र है सब कुछ निर्गुण है मेरे महादेव की भागी और गुण तो मात्र दीला का नाम है किन्तु प्रभू ऐसा कोई ज्ञान तो इस संसार में है ही नहीं वेद तो इश्वर के आराधना, व्रत, तब, ज्ञान आदिक क्रियाओं से करना सिखाता है तो फिर निर्गुण वाली बात सत्य कैसे हो सकती है वेद में ही सारा ज्ञान है पंडित महुदे वेद का सई अर्ध घटन करना इस समय संभव नहीं प्रजापिता ने वेद के मंत्र दी ताकि मनुष्य मात्र अपने गुणों के मात्यम से निर्गुण तक पहुंच सके किन्तों आप सब गुनों की मिमांसा में ही रुक है प्रश्न भी आपका और उत्तर भी आभी का प्रत दब दान यग्ये त्यारी से ही संसार का निर्वाह होता है इन तो उसी वेद में इश्वर प्राप्ति के लिए निर्गुन बनने का माद चिपा हुआ है जान को आप देख नहीं पाते है पंडित महोदे इसलिए अपने आपको देवताओं से अधिक ज्यानी समझते है पंडित मौदे ज्यान का प्रहम अज्यानता का प्रथम लक्षन है इस प्रकार भरे हुए पात्र में कुछ नहीं समाता उसी प्रकार ज्यान के अंकार से भरे मन में अधिक ज्यान नहीं समाता प्रश्ण नहीं वहां जिग्यासा नहीं होती वहां ज्यान की वृद्धी नहीं हो सकती निसंगोच होकर पूची प्रभू आप तो कालोपरी हैं सरवग्य हैं त्रिकाल दर्शी हैं चारों और ये जो अज्यान का अंधिकार फैल रहा है उसमें ज्यान का मूल अर्थ कहीं न कहीं होता जारा मेरा आपसे विनम्र निवेदन है प्रभू किसी अन्य विशय पर चर्चा आरंप करने से पूर हमारे और इस समस्त संसार के कल्यान और मार्ग दर्शन है तो आप ज्यान की मूल परिभाशा से एक बार हमें पुना अप्पत करवाएं ज्यान और अज्यान की परिभाशा को स्पष्ट रूप से समझने के लिए ज्यान और अज्यान की विशिश्ताओं का स्मरन करना आवश्यक है जिसके कारण स्वार्थ, फिनाश, कुरूर्था, अशान्ति और भए में वृत्थी हो वो अज्यान है किन्तु जो व्यक्ति कोदार, निर्भीक, सेंशीद और विनम्र बनाएं पही ज्यान है अज्यान की शक्तियां तु रुपियोग करने हैं तु प्रेरित करती है किन्तु जो अपनी शक्तियों और अपने सामर्थिके भटे, अपने उत्तरदाइद को समझाए जोना केवल अपने अपितु अपने से पहले, संसार के उत्तार ये तु प्रोच्साहिद कर, वो ग्यान है ग्यान का मूलो देश ही परोपकार है स्री जन्यले, दूसरों की भावनाओं को समझना, उनका आदर करना यही ग्यान है क्योंकि ग्यान हमेना केवल अपने अपितु दूसरों की दुख और सुख के प्रतिभी सम्वेदन शील बनाता किन्तो जो दूसरों की भावनाओं का नादर्ग है उसे ग्यान की श्रेनी में कैसे रखा जा सकता अज्यान के कारण व्यक्ति सांसारिक्ता में बंगता जाता वो माया में उलचता जाता अज्यान परमसत्य से दूर ले जाने का बात्यम है किन्तो ज्यान ज्यान व्यक्ति को परमसत्य की और ले जाता है ज्यान मुक्ती तायक में ठुक्ष का मारगॵश्यृ और इस मुक्तीदायक ज्यान का सरवक्ष रूप है अत्म ज्यान ओर यही ज्यान की फून का भी है टूर अग्यान का यह उंत्त संसार में लिशी कहशं ये तो किसी शेचो का अगरंदान ने विदर्भदेश की राजवा और मेरी बंटिस अभ्यार्थ का पुट्रा जानुदेश के राजा ने सत्यार्थ की हध्या कर देगी सत्यार्थ की पत्मी ने अपनी शिशु के साथ अपनी दक्षा करने हैं तो वन विश्यर ने इन तो अब तो वो भी मुझ्यों को प्राप्त हो चुगी भक्ति का उचित मार्ग बताए हमें ताकि मेरी भाति दूसरा कोई भूल ना करें भक्ति मुख्ति का आधार है पुष्पटन और मुख्ति तो केवल समर्पन से ही संभव होंगे और समर्पन के लिए पुष्पन है स्वार ने आप उख्षन भी ने केवल अपने मन को अर्पित करना अले भार रहा है जानना चाहते हो पुष्पटन कि वो कौन से पुष्प है जो मुझे अत्यंत प्रिया है इंद्रियों का नियंत दया चांद तब शमा घ्रान और सत्या और जब कोई मेरे इन पुष्पों से अराधना करें मैं अवश्य प्रसंद होता हूं भक्ती में भव्यत आवश्यक नहीं है पुष्पटन अभे तुसा रिल्लत आवश्यक है वक्त के लिए ये समझना अध्यंत कठिन हो जाता है प्राय वक्ती कब मौ में परिवर्थित हो जाती है और एसे में पत्प्रमित होना हने वादे है तो पिताजी कुछ वेक्ती आईंसा का रत कर रहे हैं कित्वतिक आँश भेक्ती तो अस्त्र सक्टन से सुषजी तो करीं खुम रहे हैं शज़ीर की रक्षा केलिए बड़े दुर्ग बनाये जा रहे है कावज बनाये जा रह रहे हैं क्योंकि उन्होंने स्वहमा योग और शुपटा के कवज का त्याक कर दिया शुर क्योंकि अब शुबता उनके लिए जीवन को जीने का अधार नहीं रह गए क्योंकि योग तो अब केवल उनके लिए एक कटिन सी साधना है जो व्यक्ति जो समाज योग से और साधना से चितना पिमुख होगा वो समाज आत्मरक्षा के लिए कवच दुर्ग और अस्त्रों और शस्त्रों के निर्मान ही तो सदैव विवश्यों का व्यक्ति के अंतर मन से शुबता चितने ही शीन होती जाएगी योग की अगनी चितनी कम होती जाएगी उसके जीवन में अंदकार की अगनी भी उतनी ही प्रचंद होती जाएगी तमाज में ऐसे अभिमानी और एंकारी व्यक्तियों की संक्या सदय बढ़ती नहीं कि पत्र तमाज में उतनी ही पीवरता से युद्ध और अस्त्रों के अनुनाद की दिशा में अकरसा रोगा कि तो पिता जी जो समाज यूग शुपता से विमुख होता जा रहा है उन्हें कैसे लोटाया जाए प्रयत ने जाए एक मात्र किसी के भी दरातल पे चले जब तक स्रिश्टी के किसी भी अंच जब तक एक प्राने की शुपता और यूग के त्वारा इस समाज को संचालित करने के लिए प्रयत ने शील रहेगा जब तक वो शुपता और यूग के वस शुपता की वस्तों नहीं समझेगा तब तक स्रिश्टी में शुपता की पराजे असंभव है पुत्र तक यूग बल और शुपता का समापत नहीं हुआ पर इस्थितिया कैसी भी विकट हो पुत्र अहंकार त्यंदकार का और अवरंचाहिक कितना भी कना अध्यात्म योग और शुपता का एक लगो दीपक भी हो सदे उस पर विजय होता रहेगा मेरा एक अतन सदे स्मान नगनापत मन के हारने से हार है और मन की चीत में ही चीत होती है अपने मन से शुपता और योग को तुम कभी भी विश्थापित नहीं होने देगा